आज हम जानेंगे भगवान ऋषभ को केवल ज्ञान प्राप्त होते ही देवों ने कैसी और किस प्रकार के भव्य samavasaran की रचना की, उसके बारे में जानेंगे। केवल ज्ञान प्राप्त होने के पश्चात tirthankara जहाँ पर प्रथम देशना, प्रथम प्रवचन या प्रथम उपदेश देते हैं, उस स्थान को samavasaran कहते हैं। या उपदेश श्रवण के लिए जो भी जन समुदाय वहाँ पर आता है, जैसे देव, देवी, नर, नारी या तिर्यंच यानी पशु पक्षी, उन सब के समुदाय को samavasaran कहते हैं। tirthankara की प्रवचन सभा के लिए आचार्यों की मान्यता है कि भगवान tirthankara का जहाँ samavasaran होता है वहाँ चार चार कोस तक देवगण भूमि को संवर्त वायु से स्वच्छ और दिव्य पुष्प वर्षा से सुवासित करते हैं। samavasaran की भूमि में देव देवेंद्रों द्वारा रत्नों से चित्रित तीन प्राकार बनाए जाते हैं। पहला रत्नमय प्राकार वैमानिक देवों द्वारा बनाया जाता है। इसी प्रकार सुवर्णमय दूसरा प्राकार ज्योतिष्क देवों द्वारा बनाया जाता है और तीसरा रजतमय प्राकार भवनपति देवों के द्वारा निर्मित किया जाता है। तीनों प्राकारों पर वैमानिक, ज्योतिष्क और भवनपति देवों द्वारा अनुक्रमशः रत्नादिमय तीन प्रकार के कंगूरे बनाए जाते हैं। व्यंतरदेव ध्वजा पताका युक्त तोरण और मनोहर धूप धड़ियों को धूप घड़ियों की व्यवस्था करते हैं। प्रथम आभ्यंतर प्राकार के मध्य भाग में अशोक वृक्ष के नीचे tirthankara देव के विराजमान होने के लिए चैत्य वृक्ष के नीचे रत्नमयी पीठ पर देव छंदक और उस देव छंदक में उच्च सिंहासन की रचना वैमानिक देवों द्वारा की जाती है। उस देव छंदक में प्रभु सिंहासन पर विराजमान होते हैं। वो अशोक वृक्ष tirthankara देव के शरीर की ऊंचाई से बारह गुना ऊंचा होता है। samavasaran की इस प्रकार की विशिष्ट रचना सर्वत्र नहीं होती। विशिष्ट प्रसंगों को छोड़कर शेष स्थानों पर सामान्य रूप से ही samavasaran होता है। निरुक्तिकार के अनुसार जहाँ tirthankara bhagwan का कैवल्य प्राप्ति के पश्चात सर्वप्रथम पर्दापण होता है अथवा जहाँ पर महर्धिक देव का आगमन होता है, वहाँ पर संवर्त वायु, जलवृष्टि, पुष्पवृष्टि और तीन प्रकार के प्राकारों की रचना अभियोगिक देव कर, करते हैं।
कुछ आचार्यों का अभिमत है कि जहाँ पर देवेंद्र स्वयं आते हैं, वहाँ tirthankara bhagwan के तीन प्राकारों वाले samavasaran की रचना की जाती है। जहाँ इंद्र के सामानिक देव का आगमन होता है, वहाँ केवल एक ही प्राकार बनाया जाता है। यदि कभी कहीं इंद्र का अथवा इंद्र के सामानिक देव का भी आगमन नहीं होता है तो वहाँ पर भवनपति आदि देव samavasaran की रचना कभी करते भी हैं और कभी नहीं भी करते हैं। विशिष्ट samavasaran में प्रवेश करने की भी एक निश्चित विधि है, तो अब जानते हैं उस विधि को। गणधर samavasaran में पूर्व द्वार से प्रविष्ट होते हैं, tirthankara को वंदन कर उनके दक्षिण की ओर बैठते हैं। इसी प्रकार अतिशय ज्ञानी, केवली और सामान्य साधु भी samavasaran में पूर्व द्वार से प्रविष्ट होते हैं। वैमानिक देवियां पूर्व पूर्व द्वार से प्रविष्ट होकर सामान्य साधुओं के पीछे की ओर खड़ी रहती है। फिर साध्वियां पूर्व द्वार से samavasaran में आकर वैमानिक देवियों के पीछे खड़ी रहती है। भवनपति आदि की देवियां samavasaran में दक्षिण द्वार से आकर क्रमशः आगे भवनपति देवियां, उनके पीछे ज्योतिष्क की देवियां और उनके पीछे व्यंतर की देवियां ठहरती है। भवनपति आदि तीनों प्रकार के देव पश्चिमी द्वार से प्रवेश करते हैं। वैमानिक देव और नरेंद्र आदि मानव और मनुष्य स्त्रियां उत्तर द्वार से samavasaran में आकर क्रमशः एक दूसरे के पीछे बैठते हैं। देव देव और मनुष्यों की परिषद का पहले प्राकार में अवस्थान माना गया है।
और।
दूसरे प्राकार में पशु पक्षी आदि तिर्यंच और तीसरे प्राकार में यान वाहन की अवस्थिति मानी गई है। तो ये थी samavasaran से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है कि भगवान ऋषभ ने अपनी पुत्रियों को कितनी कलाएं सिखाई और कितनी लिपियां सिखाई, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।